नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। Bihar से लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर शंखनाद हो चुका है और सभी राजनीतिक दल अपनी अपनी रोटी और अपनी अपनी सियासत को चमकाने की कोशिश में लगे हुए हैं। जब से भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा वैशाली के सरजमी से लोकसभा चुनाव 2024 का शंखनाद किया है, उस समय से भाजपा खास करके Bihar के जो 40 लोकसभा सीट है उसको लेकर पूरे टारगेट के आधार पर काम कर रही है और लगातार भाजपा के कई बड़े नेताओं का Bihar आना और जाना हो रहा है। हालांकि बात करें तो महागठबंधन की तरफ से भी पूर्णिया में एक बड़ी रैली करके एनडीए और नरेंद्र मोदी को चुनौती देने का ऐलान किया गया है। लेकिन हम बात कर रहे हैं आज भाजपा का, भाजपा में भी वो भी केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah का। Amit Shah लगातार Bihar के दौरे पे हैं, 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर प्लान बना रहे हैं, क्या उनका एजेंडा है वो लोगों को बता रहे हैं, कैसे Bihar के 40 सीट में से 40 सीट एनडीए के खाते में डाला जाए, इसको लेकर काफ़ी वो सजग और काफ़ी मेहनत कर रहे हैं। इससे पहले अगर आपको हम बताएं तो Amit Shah लगातार Bihar के कई दौरे पे आ चुके हैं और वो अपने भाजपा कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों से मिलकर मिशन 2024 को लेकर बातचीत भी कर चुके हैं। और फिर एक बार एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि केंद्रीय मंत्री Amit Shah Bihar के दौरे पे आने वाले हैं। दरअसल 2 अप्रैल को Amit Shah Bihar दौरे पर आ सकते हैं। सूत्रों के हवाले से जो खबर मिली है उसके आधार पर 2 अप्रैल को Amit Shah Bihar दौरे पर होंगे, जहां नवादा में और सासाराम में वो जनसभा को संबोधित करेंगे और कार्यकर्ताओं से मिलेंगे, नेताओं से मिलेंगे और 2024 चुनाव में कैसे भाजपा को 40 सीट पर जीत दिलाई जाए, 40 से 40 सीटों को कैसे निकालकर एनडीए के पक्ष में जीत पहुंचाया जाए, नरेंद्र मोदी के हाथ को मजबूत किया जाए, इसको लेकर अपनी बात रखेंगे। हालांकि 2 अप्रैल का जो यात्रा है, नवादा और सासाराम में जो जनसभाएं होनी है उसको लेकर अभी तक कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन जो अंदर खाने से जो खबर निकल कर आई है उसके आधार पर Amit Shah 2 अप्रैल को Bihar दौरे पर होंगे, जहां दो जगह पर वो जनसभा को संबोधित करेंगे और Bihar प्रदेश के बड़े भाजपा नेताओं के साथ बैठक भी करेंगे। इससे पहले अगर आपको हम बताएं तो पिछले फरवरी में 25 तारीख को पश्चिमी चंपारण के लौरिया में Amit Shah का दौरा हुआ था, जहां उन्होंने जनसभा को संबोधित किया था। और संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री Nitish Kumar और तेजस्वी यादव को आड़े हाथ लेते हुए कहा था कि नीतीश जी बताइए कि तेजस्वी यादव को आप सत्ता कब सौंप रहे हैं, यानी कि तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री आप कब बना रहे हैं। डील जो हुई है आखिर तारीख तो कुछ होगा, इसके साथ साथ उन्होंने कहा था कि Bihar के 40 से 40 सीट पर भाजपा और एनडीए की जीत होगी। उन्होंने साथ ही कहा था कि Nitish Kumar जो है वो ठगने वाले हैं। Nitish Kumar का जो विश्वास है वो जनता के बीच से हट गया है, खत्म हो गया है। जनता अब दोबारा इनको मौका नहीं देने वाली है और इसका जो एक लिटमस टेस्ट है वो 2024 में जनता बता देगी। तो Amit Shah का Bihar दौरा कितना कुछ सफल होने वाला है, इससे क्या 2024 के राजनीति पे असर होगा, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन इतना ज़रूर है कि बीजेपी 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर किसी भी हालत में कहीं भी कुछ कमी बेशी नहीं छोड़ना चाहती है। तो इस खबर के बारे में आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की तमाम छोटी बड़ी खबर को देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। तब तक के लिए शुक्रिया।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।